तो चलिए हम और एक प्रश्ण लेते हैं तो क्या ये जो अविद्या का शब्द है क्यूंकि इसे अद्वेत में उप्योग किया गया है तो क्या इसलिए अद्वेत को प्रच्छन बौध कहा जा सकता है तो इसका समाधान है नहीं क्यूंकि अविद्या जो शब्द है हमें उपनिशद में दिखाई देते हैं योग सूत्र में ये भी दिखाई देता है कि अविद्या, अस्मिता, रागा, द्वेशा, अभिनिवेशा, पंचकलेशा, तवेवपाशा तो मतलब क्या है कि योग में भी अविद्या को माना गया है विसिष्टा द्वेत में भी अविद्या को माना गया है और हमें अन्य दर्शन में अविद्या के शब्द का उप्योग किया जाता है लेकिन अलग-अलग दर्शन जो है अलग-अलग तरीके से अविद्या को डिफाइन करते है अविद्या क्या है उसका अलग-अलग विवरण अलग-अलग दर्शन देते है तो यह है प्रश्ण का समाधान और एक प्रश्ण से मिलते हैं तब तक के लिए अलवेदा